हाई दोस्तो टीना बुटिक चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि अगर आपकी मशीन कपड़े नहीं खीच रही है पीछे की तरफ तो इसका क्या रीजन है दोस्तो इस वीडियो में इसी टॉपिक के उपर हम बात करेंगे कि अगर आपकी मशीन प्रोपर कपड़े को नहीं पीछे की तरफ खीच रही है तो इसका क्या रीजन है इसकी टॉपिक पे आज बात करेंगे तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो सुरू करने से पदर आगर आख हमारे चालब पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंडी के बटन चरूर दमाएं और दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें जिसे के मूड़े आपको जो सिर्फ आपको एक ही जगर पे कपड़ा इस तरीके से रन करता होगा और धीरे धीरे अब कपड़ा खीछती है या फिर इस तरीके से रन सिर्फ करता रहता है तो इसका रीजन क्या रहता है अगर आपको जब मशीन चलाते होंगे तो आपको कहीं बार क्या करना पड़ता होगा कुंपडे करके अप वोलड करके आप मोल रहोते हैं, तो आपको पीछे के तरफ इस तरीके से हाथ लगाने के बाद की आपको खीचना परता होगा तो यह जो इस तरीके से आप इस तरीके से खीचेंगे तब आपका जा करके मशीन प्रोपर सिलाई करती है और फिर सिलाई हो पाती है तो इसका क्या रिजन है आपकी इस तरीके से इसका solution निकारेंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले आपको simple और solution बताता हूँ सबसे पहले आपको अपने यह जो आपका machine का दाब जी से कह रहे या फिर आप अपने जबान में चाप या दाब जो भी आप बोल सकते हैं इसको इसको आपको या फिर foot बोल सकते हैं तो इसको आपको open करना है तो चलिए foot बोल इसको open करते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसको आपको simply आपको यहाँ पर जो screw drive दिया हुआ रहता है इसको इस तरीके से आपको open कर लेना है उपन करने के बाद आपको इस तरी के से निकालना है और यहां पे आपको देखना है इसमें अगर आपको यहां पे यहां पे आपको निशान बन जाता है जब आप मशीन चलाते हैं और जब आप कभी-कभी मशीन में धागा भरते हैं बोबिन का यहां पे आप मशीन चलाते र कि आप जब भी आप machine में bobbin में धागा भरे तो आप दाब को ऊपर के तरफ उठा ले उसके बाद ही आप धागा भरे या रात में भी जाब आप सोते हैं तो उस तमय पर मशीन को इस तरीके से नीचे ना दाब करके छोड़े बरकी इसको ऊपर उठा करके छोड़े ओके और यहां पर दाग बन गया है निशान तो इसको आपको replace कर देना है यानि कि दूसरा आपको दाप purchase करके लाना है और इसमें इसको खरीद के इसको इसमें set कर देना है तब आपका problem 100% solve हो जाएगा तो चली मैंने ये दाप पहले से खरीदा ये ये पुराना वाला है और ये मैंने purchase करके लाया है तो चली फड़ाफट इसको save set करते हैं और फिर देखते हैं कि पीछे बीना हाथ लगाए हमारे machine proper सिलाई करती है या नहीं तो चली मैंने अपने मैंने अपने food को proper तरीके से tight कर दिया है अब आपको दिखाता हूँ सिलाई लगा करके कि ये आप कपड़े खीच रही है या नहीं तो चली फड़ाफट इसको try कर लेते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं आप machine हमारी proper कपड़ा kitchener शुरूप कर दिया है तो इस तरीके से आप इन सारे problem से आप solution निकाल करते हैं तो दोस्तों वीडियो को कर दीजिए like छोटी सी वीडियो आपके लिए बहुत काम किया है तो वीडियो को like करने के बाद channel को subscribe चरूर करें और मेंते हैं next studio में तब तक के लिए धन्यवाद